नमस्कार, अटेंशन में आपका स्वागत है और मैं हूं मनोज वर्मा। मध्यप्रदेश में सियासी मुलाकातों के साथ-साथ सिंधिया के दौरे को लेकर सियासी हलचल भी तेज है। एक दिन में एक साथ संगठन, सरकार और संघ के पदाधिकारियों से सिंधिया की मुलाकात के कई मायने निकाले जा रहे हैं..लेकिन सिंधिया ने साफ कहा है कि बीजेपी मेरा परिवार है और मैं परिवार के सदस्यों से मिलने आया हूं।...बीजेपी में संगठन ही सब कुछ है। इस तरह से सिंधिया ने अपने समर्थकों को भी संदेश देने की कोशिश की है। अगर भाजपा में आगे बढ़ना है तो संगठन और संघ दोनों के सम्मान की चिंता करना होगी। सिंधिया के संकेत बताते हैं कि वो भाजपा में लंबी पारी खेलने वाले हैं। आज अटेंशन में हम इसी पर चर्चा करेंगे, लेकिन इसके पहले देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
कोरोना काल में अनलॉक होते ही प्रदेश की सियासत भी गर्मा रही है, या यूं कहें कि अनलॉक होते ही खासतौर पर भाजपा के दिग्गज नेता और राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया भी अनलॉक हो गए हैं। सिंधिया गुरुवार को भी भाजपा नेताओं के साथ बैठकों में व्यस्त रहे। लंबे वक्त के बाद भोपाल दौरे पर आए सिंधिया बुधवार को न केवल संगठन के पदाधिकारियों से मिले, बल्कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात करने सीएम हाउस भी पहुंचे। इसके बाद शाम को उनकी मुलाकात संघ कार्यालय समिधा में संघ के मध्य क्षेत्र के प्रचारक दीपक विस्पुते से भी हुई। इस मुलाकात को संघ में पैठ बढ़ाने के तौर पर देखा जा रहा है। सिंधिया लगातार यही रणनीति अपनाते रहे हैं। इससे पहले भी वे संघ से नजदीकी बढ़ाने की लाइन पर मेल मुलाकात कर चुके हैं। सिंधिया के दौरे में कई सियासी एजेंडे शामिल हैं। उनके लिए हारे हुए तीन समर्थक मंत्रियों का पुनर्वास कराने की मंशा भी अहम है। इस दौरे में सिंधिया ने प्रदेश की राजनीति के साथ ही अपने समर्थक मंत्री गोविंद सिंह राजपूत के लिए सागर की राजनीति को भी साधने की कोशिश की। अभी सागर में तीन मंत्री हैं। इसमें गोविंद सिंह के अलावा गोपाल भार्गव और भूपेंद्र सिंह शामिल हैं। सिंधिया भूपेंद्र और गोपाल भार्गव के निवास पर जाकर मिले और सियासत पर चर्चा हुई। इस मुलाकात के जरिए गोपाल भार्गव की लंबे समय से चल रही नाराजगी को सिंधिया ने साधने की कोशिश की। वहीं शिवराज के कैबिनेट के दोनों अहम मंत्रियों से मुलाकात भी बढ़ाई। ज्योतिरादित्य सिंधिया की एक दिन में एक साथ संगठन, सरकार और संघ के पदाधिकारियों से हुई इस मुलाकात के बाद मध्यप्रदेश में सियासी पारा चढ़ गया है।
अटकलें लगाई जा रही हैं कि आखिरकार इन सियासी मुलाकातों के मायने क्या हैं। हालाँकि जानकारों का मानना है कि प्रदेश कार्य समिति के ऐलान के बाद इन मुलाकातों के सीधे तौर पर मायने कहीं न कहीं निगम मंडलों में होने वाली नियुक्तियाँ हो सकती है। वजह जो भी हो, लेकिन दिन भर चली मुलाकातों पर सिंधिया से लेकर बीजेपी नेताओं तक ने एक सुर में एक ही जवाब दिया कि बीजेपी एक परिवार है और परिवार के सदस्यों में मुलाकातों के दौर चलते रहते हैं। साथ में सभी ने सत्ता परिवर्तन की अटकलों को खारिज कर दिया। सिंधिया ने तो सीएम शिवराज की जमकर तारीफ की।
मैंने कल बहुत चर्चा की इस पे, आप लोग भी थे वहाँ, मेरे पारिवारिक रिश्ते हैं, सबसे मिलने के लिए मैं आया था। चर्चाएँ कोविड के बारे में हुई, कोविड के संतुलन के बारे में, किस तरीके से आने वाले समय में टीकाकरण का अभियान भी हमें आगे बढ़ाना है, कई मुद्दों पर संगठन पे भी चर्चा हुई। मध्य प्रदेश सरकार के मुखिया शिवराज सिंह चौहान जी हैं, उनके नेतृत्व में पिछले 16 महीनों में जिस तरीके से इस कठिन परिस्थितियों में सरकार ने इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है, मैं उनको धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं। बधाई नहीं, नहीं केवल, लेकिन धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं कि उनके नेतृत्व में ये सब संभव हो पाया है। नेतृत्व परिवर्तन की चर्चाएँ कहाँ से चल रही हैं मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं एक सौजन्य भेंट और कोविड के विषय पर और संगठ-, संगठन के विषय पर चर्चा करने के लिए भोपाल में मैं गया था और बहुत लंबी अच्छी चर्चा हमारी हुई है प्रदेश अध्यक्ष जी के साथ, प्रदेश संगठन मुखिया के साथ, मुख्यमंत्री जी के साथ, कई मंत्रियों के साथ।
संगठन और सत्ता में तालमेल बिठाने के प्रयास में जुटे सिंधिया ने एक तरह से अपने समर्थकों को परोक्ष रूप से नसीहत भी दे दी है। ये बता दिया है कि भाजपा और कांग्रेस का फर्क क्या है। अपने समर्थकों के लिए ये संदेश काफी था कि भाजपा में आगे बढ़ना है तो संगठन और संघ दोनों के सम्मान की चिंता करनी होगी। लेकिन कांग्रेस सिंधिया के दौरे और इन सियासी मुलाकातों को कुछ अलग ही नजरिए से देख रही है।
वन प्राणियों ने तय किया कि भैया अध्यक्ष अब शेर नहीं रहेगा, दूसरा तो बंदर बन गया और इतने में आ गया शेर, तो वो एक डगाल से दूसरे डगाल पे कूदने लगा, यहाँ से वहाँ। बोले भैया, उन्होंने कहा ये क्या कर रहे हो, वो आ, आ रहा है। अरे बोले भैया मैं प्रयास कर रहा हूँ, इधर से उधर कूद के। तो ये सब इनमें यही चल रहा है, सब लोग लगे हैं कि ये नेतृत्व परिवर्तन हो और हमको मौका मिले, लेकिन किसी दाल गल नहीं रही। उधर सिंधिया जी का दबाव पूरी तरह से, कल वो एक फाइल लेके भी घूम रहे थे जिसमें वो चाहते हैं कि ये निगम मंडल में उनके लोग आए, लेकिन उनकी फाइल को उन्होंने फाइल कर दिया बीजेपी ने।
कांग्रेस कुछ भी कहे, लेकिन अब ये समर्थकों पर है कि वे सिंधिया के संकेतों को कितनी जल्दी समझकर भगवा रंग में रंग जाते हैं। सिंधिया के संकेत बताते हैं कि वे भाजपा में लंबी पारी खेलने की तैयारी में हैं। समर्थकों को सोचना होगा कि ये उनका भाजपा में एक पड़ाव है या यही स्थायी भाव से रहना है। लेकिन इस बीच एक सवाल ये उठ रहा है कि सिंधिया भोपाल में बीजेपी के लगभग सभी बड़े नेताओं से मिले, लेकिन खास बात ये रही कि उन्होंने मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा से मुलाकात नहीं की, जिसको लेकर भी सियासी माहौल गर्म रहा। Bureau report, Anaadi TV.
तो सिंधिया की इसी सियासत को समझने का प्रयास करेंगे हमारे editor in chief Prakash Bhatnagar और ब्यूरो हेड ब्रजेश चौकसे के साथ। <clears throat> प्रकाश जी, वैसे तो कांग्रेस की राजनीति की बात करें या मध्य प्रदेश की या देश की अगर सबसे पहले बात करें तो चार युवा चेहरे बड़े चर्चा में हैं। तीन वो हैं जो कांग्रेस में है अभी, नवजोत सिंह सिद्धू हो, सचिन पायलट हो, जितिन प्रसाद हो जो भगवा पार्टी में आ गए, और सिंधिया हो। जितिन प्रसाद के आने के बाद ये कहा जा रहा है कि सिंधिया को एक साल में क्या हासिल हुआ, वो राज्यसभा सांसद कांग्रेस में भी बन सकते थे और वो बीजेपी में राज्यसभा सांसद है, केंद्र में उनको मंत्री नहीं बनाया, बावजूद उसके जितिन प्रसाद आ जाते हैं और सचिन पायलट अभी उम्मीदों में है, संभावनाएं तलाश रहे हैं। तो क्या वाकई आपको लग रहा है कि केवल पार्टी ने, बीजेपी ने एक साल में सिंधिया को सिर्फ इतना ही दिया कि एक राज्यसभा सांसद, क्योंकि उन्होंने तो मध्य प्रदेश में सरकार भी दी है और जिस प्रकार से समन्वय की राजनीति वो करते नजर आ रहा है मध्य प्रदेश में, तो ये बाकी नेताओं के लिए भी संदेश है जो बीजेपी के दरवाजे पर खड़े कांग्रेस छोड़ना चाहते हैं कि बीजेपी में अगर आपका सियासी भविष्य आपको तलाशना है तो किन किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना होगा।
देखिए मनोज, अभी कुछ समय पहले राहुल गांधी ने एक टिप्पणी की थी सिंधिया को लेके कि उन्हें वापस कांग्रेस में ही आना पड़ेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अब दोबारा कभी कांग्रेस के अंदर ज्योतिरादित्य सिंधिया लौटेंगे।
बिल्कुल।
उसका कारण बहुत स्पष्ट सा है कि भारतीय जनता पार्टी राज्यसभा सदस्य वाली बात तो एक ठीक है कि छोटी सी बात है कि उन्हें राज्यसभा में भेज दिया, वो कांग्रेस से भी जा सकते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने सरकार गिराने के बाद सिंधिया से जो भी कमिटमेंट किए थे उसे पूरी ईमानदारी से पूरा किया। और आज भी भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक ये सामान्य भाव है कि ये जो सरकार बनी है ये सिंधिया की बदौलत बनी है, तो उनका पूरा सम्मान भारतीय जनता पार्टी में हो रहा है। दूसरी बात कि सिंधिया जब यहाँ आए, एक बार उन्होंने एक राजनीतिक दाव खेला है तो वो बार बार परिवर्तन नहीं कर सकते, उनकी अपनी खुद की विश्वसनीयता का भी एक सवाल है।
बिल्कुल, साख का संकट है,
तो निश्चित तौर पे वो एक ऐसे दल में आए हैं जहाँ के सारे संस्कार अलग हैं, जहाँ राजनीति की कार्य पद्धति अलग है, जहाँ राजनीति करने के तौर तरीके अलग हैं, संगठन का कामकाज अलग है।
संगठन का कामकाज अलग तरीके से होता है।
तो वहाँ पर सिंधिया को ये सारी चीज़ें समझने में निश्चित तौर पे समय लगेगा। कांग्रेस की राजनीति कहाँ एक परिवार पे केंद्रित होती थी, नेताओं पे केंद्रित होती थी, यहाँ तो किसी व्यक्ति का इतना महत्व है नहीं। तो ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी जब विष्णुदत्त शर्मा जो है सिंधिया जी बोलते होंगे तो कुछ समय हो सकता है कि उनको अटपटा लगा हो, महाराज सुनने की आदत रही है।
बिल्कुल। महाराज सुनने की जो आदत है।
और भारतीय जनता पार्टी में वो जब आए तो उनको बाकायदा महाराज के संबोधन से भी भारतीय जनता पार्टी ने बोला, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया की दादी को तो भारतीय जनता पार्टी राजमाता मानती थी, बोलती थी, संबोधन में भी बोलती थी।
बिल्कुल। नाम बल्कि तो कई सारे कार्यकर्ता नाम जानते भी नहीं होंगे कि राजमाता के नाम से जानते हैं।
हाँ, लेकिन राजमाता के नाम से ही वो मतलब प्रसिद्ध थी। तो मुझे लगता है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को भारतीय जनता पार्टी खास करके राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी स्वीकार करने के लिए तैयार है। एक सॉफ्ट कॉर्नर सिंधिया परिवार के प्रति जो है, हमने देखा था कि जब 96 में माधवराव सिंधिया ने कांग्रेस छोड़ी थी तो उस समय भारतीय जनता पार्टी ने ग्वालियर में उनके खिलाफ कैंडिडेट नहीं खड़ा किया था।
बिल्कुल। उम्मीदवार नहीं उतारा। बिल्कुल।
और भारतीय जनता पार्टी की कोशिश थी कि माधवराव सिंधिया भारतीय जनता पार्टी में आ जाए। उसके बाद जब 2002 में उनके निधन के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया राजनीति में आए तो शुरुआती दौर में भारतीय जनता पार्टी ने तब भी ये कोशिश की थी कि ज्योतिरादित्य भारतीय जनता पार्टी से अपनी राजनीति की शुरुआत करें।
शुरुआत करें।
वो खैर तब नहीं हुआ, लेकिन अब परिस्थिति, कांग्रेस ने कुछ ऐसी परिस्थितियां निर्मित कर दी पंद्रह साल बाद कि ज्योतिरादित्य सिंधिया भारतीय जनता पार्टी में आ गए, तो निश्चित तौर पे वो एक लंबी पारी खेलेंगे और उनके साथ जो लोग आए हैं वो उनके पिता के समर्थक भी हैं, चाहे वो तुलसी सिलावट हो, चाहे वो गोविंद राजपूत हो, वो उनके तब से उनके साथ जुड़े हुए हैं और वो सारे लोग जो है भारतीय जनता पार्टी में आज आए हैं।
बिल्कुल।
और भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद जब उन्होंने उपचुनाव लड़े तो उनके अपने भी अनुभव बहुत अलग तरह के हैं और उन्हें भी यहाँ की राजनीति में एक नई चीज़ नज़र आ रही है कि ऐसा तो हमने कभी कांग्रेस में देखा ही नहीं था कि यहाँ पे पार्टी चुनाव लड़ रही है, वहाँ तो पूरा जोर हमें लगाना पड़ता था, यहाँ पार्टी में मंडल अध्यक्ष भी है, जिला अध्यक्ष भी है, ये बैठक हो रही है, वो बैठक हो रही है, उनके लिए तो मतलब एकदम से आश्चर्यजनक थी ये सारी कार्य पद्धति जब उन्होंने चुनाव लड़ा।
निश्चित तौर पर। बिल्कुल। हो सकता कई लोग उनको ऐसे प्रचार में कई ऐसे लोग टकराए होंगे जिनको व्यक्तिगत नहीं जानते, लेकिन वो उनके लिए वोट मांग रहा होगा क्योंकि संगठन का निर्देश है।
और उनके साथ जो कार्यकर्ता है, हाँ, वोट मांग रहा होगा। तो ये जो है मतलब भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद उनके अनुभव मुझे लगता है कि कोई बुरे नहीं रहे। हमने देखा है कि जो चौदह कांग्रेस के मंत्री जो कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में मंत्री बने, उनकी कोई असंतुष्ट आवाज़ इन पंद्रह महीनों में सामने आई हो, उन्होंने सरकार के किसी कामकाज के प्रति असंतोष जाहिर किया हो, उन्होंने मुख्यमंत्री के बारे में कोई असंतोष जाहिर किया हो, तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी यदि उन्हें बिल्कुल अपने साथ अपना रही है तो सिंधिया समर्थक या सिंधिया चूंकि उनके लीडर रहे हैं तो सिंधिया उन्हें समझाएंगे कि भैया इस भारतीय जनता पार्टी को समझो, अब आगे का जो भी भविष्य है वो भारतीय जनता पार्टी में।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जो संघ से जो मेल मुलाकात है, हमने देखा पहले भी लगातार मिलते रहे हैं, तो क्या संघ की जो मुलाकात है उससे भी एक संदेश देने की कोशिश है समर्थकों को कि संगठन भी अपनी जगह है, सत्ता भी अपनी जगह है, लेकिन संघ जो चाहता है, संघ जो कहता है, क्योंकि कई सारे निर्णय आपको भी पता संघ के ऐसे होते हैं कि जो मंत्रियों के मार्फत वो चाहते हैं कि इम्प्लीमेंट हो। हालांकि जो मंत्री सिंधिया कोटे के उनमें से ऐसा एक भी नहीं है जो वैचारिक रूप से संघ के जो मन जो चाहता है उसको वो पूरा कर पाए, लेकिन कई जगह उनकी जरूरत पड़ती होगी।
निश्चित तौर पे देखिए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ तो भारतीय जनता पार्टी का मूल है।
बिल्कुल।
तो आपको अगर उस पार्टी में लंबे समय तक रहना है, कई सारे लोग हैं जो जिनका बैकग्राउंड भारतीय जनता पार्टी का नहीं रहा है, वो भारतीय जनता पार्टी में बाहर से आए, लेकिन आने के बाद वो सारे सिस्टम में समाते चले गए, तो उनके संघ में भी संपर्क बने। संघ क्या है ये उन्हें समझ में आया कि आरएसएस क्या चीज़ है, भारतीय जनता पार्टी क्या चीज़ है, दोनों के अंदर क्या फ़र्क है। तो ये सारी चीज़ें जो है उन्हें पता है कि हमारा विचार धारा का जो स्रोत है वो क्या है। तो ये सारी चीज़ें जब आप, हाँ, जब आप एक विचारधारा से जुड़ रहे हो, तो चूंकि एक भारतीय जनता पार्टी एक साधारण सा राजनीतिक दल नहीं है, एक विचारधारा पे आधारित राजनीतिक दल है, और उसकी बहुत ही स्पष्ट सी कुछ अवधारणाएं हैं जो आपको सीखना ही पड़ेगी उस पार्टी में रहते हुए।
जो मूल पिंड है। बिल्कुल।
तो अब भारत जो कांग्रेस से जो लोग आए हैं, चूँकि बड़ी संख्या में आए, पहले इक्का दुक्का आना एक अलग चीज़ होती थी, उनका शामिल होना मिलना, बहुत सारे लोग आए, कुछ आके रम गए और कुछ जो है वापस किनारे हो गए। हमने प्रेम नारायण ठाकुर का उदाहरण देख सकते हैं।
बिल्कुल।
प्रेम नारायण ठाकुर आए, शांति से रहे और पाँच साल बाद वो अभी हाल का हाल फिलहाल उनका कहीं राजनीति में वो नहीं है। चौधरी राकेश सिंह को देख लीजिए, चौधरी राकेश सिंह बहुत धूम धड़ाके से आज भारतीय जनता पार्टी के अंदर खप नहीं पाया उस तरह से जिस तरह से उनका कैलिबर था।
बिल्कुल। उम्मीदें की जा रही थी।
तो ये एक सिंधिया अपने समर्थकों को मैसेज दे रहे हैं कि इस पार्टी के अंदर रमना पड़ेगा। यहाँ तक के सफ़र में तो मैं साथ हूँ, जहाँ पे मैं मदद कर सकता हूँ वहाँ भी कर दूंगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के संगठन से अंदर अगर आप घुल मिल गए तो आपकी जो क्षमता है वो पार्टी आपका सौ परसेंट उपयोग कर लेगी।
बिल्कुल। ब्रजेश जी, पार्टी तो 100% उपयोग कर लेगी, लेकिन अगर कांग्रेस के नज़रिए से देखें तो हमने बार बार गौर करेंगे कि पिछले जो 14 महीने 15 महीने में कि सिंधिया जब भी भोपाल आते हैं तो कांग्रेस की ओर से सियासी हमले शुरू हो जाते हैं। कभी कहा जाता है सत्ता की चाशनी के लिए आए हैं, कभी मलाई के लिए आए हैं। और वो ये फ़र्क भी देखते होंगे कि वो सिंधिया जिनके साथ उनके बड़े नेता फोटो नहीं खिंचा पाते थे, वो सिंधिया के साथ, वो सिंधिया कार्यकर्ताओं के साथ सेल्फी ले रहे हैं। वो सिंधिया जो ग्वालियर चंबल के तमाम बड़े नेता जिनकी ड्योढ़ी पर खड़े होते थे और सामने खड़े होकर उनसे बात करते थे, वो सिंधिया वो देखते कि बीजेपी में मंत्रियों के जा रहे हैं, संघ के नेताओं से जाकर मिल रहे हैं, तो उनको लगता तो होगा कि उनसे कहाँ गलती हो गई या सिंधिया में इतना आमूलचूल परिवर्तन कैसे हो गया, क्योंकि उम्मीद तो उनको यही थी कि जैसे चौधरी राकेश सिंह या बाकी नेता जो समय के साथ वापस लौटे, शायद सिंधिया भी लौटा, जैसे राहुल गांधी की भी इच्छा थी।
देखिए मनोज जी, सिंधिया ने साबित किया है यहाँ आकर कि वो किस तरह से परिवर्तन ला सकते हैं अपने आप में। कांग्रेस में ये परिवर्तन हो सकता था, वो कांग्रेस में भी कर सकते थे, कम से कम सरकार चलाने में तो मदद कर सकते थे। लेकिन जिस तरह से असम्मान हुआ उनका, कांग्रेस में हमने देखा पंद्रह माह की सरकार में उनके काम नहीं हुए, उनसे कहा गया सड़क पर उतर जाइए। आप ये देखिए, जब जब से वो भाजपा में आए हैं और भाजपा की सरकार बनी है, ऐसा कोई बयान उनके खिलाफ नहीं आया है, ऐसे कोई उनका असम्मान नहीं हुआ, कहीं पूरा आदर दिया जाता है, जिस तरह से भटनागर जी भी बता रहे थे, कहीं ऐसी विरोध के स्वर नहीं उनके समर्थकों के भी। क्यों? क्योंकि वो जो सम्मान जो चाहते थे, सिंधिया भी वहाँ पे सम्मान की लड़ाई लड़ रहे थे, वो सम्मान उनको मिला नहीं था। वो यदि राज्यसभा में जाना चाहते, जैसे आपने भी पहले कहा कि वहाँ से भी जा सकते थे, लेकिन वहाँ भी उनको अड़ंगे लगाए गए।
बिल्कुल।
जा सकते थे वो निश्चित तौर पर, कांग्रेस से भी जा सकते थे, लेकिन उनके रास्ते में रोड़े अटकाए गए, तो रोड़े वहाँ अटकाए गए, उनकी जिस तरह से सुनवाई नहीं हुई, उनको सड़क पर उतरने की बात कहना पड़ी, तो आप उनसे कह रहे हो कि जाइए सड़क पर उतर जाइए, उतरना है तो। तो इस तरह से असम्मान बार बार हुआ था। तो वो कहीं ना कहीं आज कांग्रेस को महसूस होता होगा कि हम चाहते तो सिंधिया को साथ लेते, वो गलतियां ना करते तो शायद आज उनकी सरकार बनी रहती। तो ये तो महसूस उनको करना ही चाहिए। ये गलतियां तो उन्होंने की हैं, जिस तरह आपने कहा कि वो सोचते होंगे कि गलतियां कहाँ हुई, तो गलतियां तो कांग्रेस की दिखती हैं, सिंधिया जी की तरफ से कोई गलती वैसी नहीं नजर आती है कि यदि जिसकी वजह से आपने ऐसे रास्ते बना दिए, ऐसी परिस्थितियां निर्मित कर दी कि उनको जाना पड़ा।
बिल्कुल।
भाजपा में रही बात, तो भाजपा में आप देखिए कि लगातार उनमें बदलाव दिए। रही संघ में पेंट की बात यदि हम करें तो संघ कोई अपरिचित नहीं है, सिंधिया परिवार है, सिंधिया घराना है जो ना संघ से अपरिचित है, ना संघ सिंधिया राजघराने से अपरिचित है।
बिल्कुल।
तो दोनों में ऐसा सामंजस्य बैठाने की कोई वो भी नहीं है। और जिस तरह से सिंधिया में बदलाव देख रहे हैं हम, वहाँ एक अलग बात थी, क्षेत्रीय छत्रप चलते थे, उनके हिसाब से वहाँ राजनीति करना पड़ती थी, प्रेशर पॉलिटिक्स करना पड़ती थी, और जब जिस तरह से दाव लगे वैसा करना पड़ता था। लेकिन यहाँ पे आदमी की काबिलियत देखी जाती है, संगठन देखता है कि आप किस काबिल हैं, आपका कहाँ उपयोग किया जा सकता है, उस तरह से आपकी ड्यूटी लगाई जाती है। तो कांग्रेस को वहीं मलाल होता है कि यदि सिंधिया जी को नहीं बुलाया सभा में, दमोह में नहीं बुलाया प्रचार के लिए, तो उनको तकलीफ हो गई, बुलाया तो तकलीफ हो गई। लेकिन वो ये नहीं समझ पा रहे कि भाजपा किस तरीके से काम करती है।
बिल्कुल।
यदि यही सीख जाए वो, तो मुझे लगता है कि वो भी अपने यहाँ, उनके यहाँ जो काबिल नेता हैं उनका सदुपयोग कर सकते हैं। उनके यहाँ तो खुद ही सिर्फ फुटबॉल चल रही है, शीत युद्ध चल रहा है, अजय सिंह में और कमलनाथ में, इससे पहले अरुण यादव में और कमलनाथ में चल रहा था, दिग्विजय सिंह खामोशी से देख रहे हैं, तो वो तो खुद अपना घर नहीं देख पा रहे हैं, तो अब कहाँ जाएं, तो दूसरे का घर देख रहे हैं।
बिल्कुल।
वो एक जो दर्द उनमें है, सिंधिया के जाने से जो दर्द देकर आए, सिंधिया का वो ता उम्र नहीं भूल सकती कांग्रेस कि बड़ी मुश्किल से पंद्रह साल बाद तो सत्ता में आए थे, पंद्रह माह तक रहे और इसके बाद सिंधिया जी ने वो सरकार भी गिरा दी, और हो सकता है और पंद्रह साल ना आए।
लेकिन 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 दर्द की दवा की जगह वो बार बार खुद का जख्म कुरेद रहे हैं, ये दिक्कत गलती कर रहे हैं।
बिल्कुल वो चाह रहे हैं कि खुद का जन्म जख्म पे नमक डाल रहे हैं, जबकि वो दूसरे को दर्द देना चाहते हैं, जो दर्द जिसको महसूस ही नहीं हो रहा, जो संतुष्ट है, जिसको कोई तकलीफ नहीं है, जिस तरह से उनके बयान आ रहे हैं।
जी।
आप देखिए कि सिंधिया जी की कहीं नाराजगी, वो साफ गोई से कह रहे हैं कि हाँ मैं संगठन की बात की है। यदि कांग्रेस ये कहे कि वो उसमें संगठन में अपने लोगों को नियुक्ति के लिए बात करने आए थे तो वो खुद स्वीकार कर रहे हैं ना, तमाम तरह की बात हुई।
बिल्कुल।
अब वो भाजपा के हैं तो संगठन में नियुक्ति की भी बात करेंगे, मुख्यमंत्री से बात भी करेंगे कोरोना काल की, और तारीफ कर रहे हैं कि जिस तरह से नेतृत्व परिवर्तन किया, आप बात कर रहे हो कांग्रेस हवा हवाई बातें कर रही है, वैसे कुछ है नहीं। और उन्होंने साफ गोई से कहा भी है कि हाँ संगठन की बात हुई, तमाम तरह की बात हुई, नेताओं से मिले, मुलाकात हुई।
बिल्कुल। प्रकाश जी, एक और चीज़ जो ब्रजेश जी कह रहे हैं, लेकिन एक और चीज़ हमने देखा कि विधानसभा चुनाव में आप भी पूरे दौरे पर रहे कि अपने समर्थकों की जीत के लिए उन्होंने छोटे से छोटे कार्यकर्ताओं से बातचीत करने में गुरेज नहीं किया, चाहे वो फ़ोन पर बात की हो, उसको मनाया हो। चुनाव के बाद हम देख रहे हैं कि वो जब भूपेंद्र सिंह से मिलने चले जाते हैं, गोवी गोपाल भार्गव के यहाँ चले जाते हैं, जबकि ऐसी मुलाकात वो कहीं भी कर सकते थे। तो ये उनके मंत्रियों के लिए कि गोविंद सिंह राजपूत को कोई दिक्कत ना आए इसलिए, और ये गोविंद सिंह राजपूत या बाकी नेताओं के लिए भी संदेश है कि जब मैं झुक सकता हूँ, जब मैं बड़ों के सम्मान में जा सकता हूँ, उनके घर जा सकता हूँ, तो ये परिपाटी आप भी डालिए, आप भी थोड़ा झुकिए, बड़े हो गए तो क्या हुआ।
देखिए, निश्चित तौर पे ये सिंधिया के जो जो भी समर्थक थे, चाहे गोविंद राजपूत हो चाहे तुलसी सिलावट हो, निश्चित तौर पे जब वो सिंधिया को देख रहे हैं और वो खुद उसको महसूस भी कर रहे हैं, अगर तुलसी सिलावट का कद इंदौर की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी में आज बढ़ा है तो वो भारतीय जनता पार्टी के कारण ही तो बढ़ रहा है।
बिल्कुल निश्चित तौर पर
वहाँ पे अगर तुलसी सिलावट को पूरा महत्व मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी में, या सागर के अंदर आप देखेंगे तीन बड़े मंत्री हैं, है ना, और तीनों के पास महत्वपूर्ण विभाग है।
तीन बड़े, इसीलिए यह सवाल, इसीलिए
आप सागर के अंदर आप राजस्व परिवहन विभाग गोविंद राजपूत के पास है, नगरीय प्रशासन आवास विभाग भूपेंद्र सिंह जी के पास है, आ, जो है गोपाल भार्गव के पास पीडब्ल्यू डी जैसा विभाग है।
पीडब्ल्यूडी गोपाल भार्गव,
तो आप अंदाज लगाइए कि एक ही जिले के अंदर तीन बड़े मंत्री हैं, तो ये राजनीतिक समीकरण जो बदले उसका कारण है। लेकिन जब ये सरकार अपना टर्म पूरा कर लेगी तो हो सकता है नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं हो।
बिल्कुल
तो निश्चित तो हाँ, इसमें तो निश्चित तौर पे आपको भारतीय जनता पार्टी के अंदर सरवाइव करना है, लगातार सरवाइव करना है, तो आपको उसके तारतम्य तो बिठाना पड़ेगा।
ये एक बड़ा सियासी संदेश छुपा है इसमें, इन मुलाकात में।
अब गोविंद राजपूत है, गोविंद राजपूत अपने क्षेत्र में असर रखते हैं। भारतीय जनता पार्टी से लड़के भी वो चुनाव जीते थे और भारतीय जनता पार्टी में रह के कांग्रेस के खिलाफ भी लड़के वो अच्छे से चुनाव जीते।
चुनाव जीते,
तो निश्चित तौर पे वो वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी में जब समाहित हो गए तो उनकी ताकत वहाँ पे बढ़ गई।
बिल्कुल दोगुनी हो गई,
तो इस चीज़ का एहसास तो गोविंद राजपूत को भी होगा। और वहाँ ऐसे कोई क्लेश हमने कभी सागर में बीजेपी के अंदर कोई इस तरह की बातचीत आई हो पंद्रह महीने में, वो भी देखने को नहीं मिली है ना इंदौर के अंदर ऐसा कुछ देखने को मिला है।
बिल्कुल,
तो मुझे लगता है कि ये
क्योंकि ये तीनों नेता दमोह में भी उतने ही सक्रिय थे, हमने देखा है।
पार्टी ने सक्रिय किया था तो उनकी ड्यूटी लगाई थी तो तीनों थे। प्रभुराम चौधरी रायसेन से गए थे वहाँ पे, वो भी सिंधिया समर्थक हैं, तो वहाँ पे प्रचार के लिए गए थे पूरे उसमें।
बिल्कुल।
वहाँ पे कांग्रेस चुनाव जीती और बीजेपी चुनाव हार गई, ये एक अलग मुद्दा है। लेकिन जिन लोगों को जो भी ड्यूटी दी गई थी वो उन लोगों ने पूरी की वहाँ पे। और प्रभु राम चौधरी का तो जो है बड़ा पोस्टर वोस्टर छपे के वो गायब है, और जबकि वो वहाँ पे दमोह में मौजूद थे तो उन्होंने पार्टी के आदेश का पालन किया, जो भी वो कर सकते थे बेहतर।
गायब है बिल्कुल। पोस्टर सिंधिया के खिलाफ भी ग्वालियर में लग गए कल।
हाँ, तो ये बड़ी सामान्य सी बात है। तो मुझे लगता है कि एक लंबी पारी के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया भारतीय जनता पार्टी में तैयारी कर रहे हैं। हाँ, वो युवा है, उनका आकर्षण है, जनता के बीच भी है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच भी उनकी स्वीकारोक्ति है।
बिल्कुल।
तो निश्चित तौर पे भविष्य के अंदर उनके लिए राजनीति की कई सारी संभावनाएं।
विजय जी, राजनीति की कई सारी संभावना और संभावनाओं का खेल ही शायद राजनीति है, लेकिन ये भी एक सवाल उठता है कि इन सब के बावजूद भी क्या सिंधिया समर्थक या बाकी कांग्रेसी इससे सबक लेंगे कि अगर आपको किसी संगठन में घुलना मिलना है, उसकी विचारधारा के हिसाब से चलना है, तो आप में 360 डिग्री अगर परिवर्तन की जरूरत पड़े तो आपको करना पड़ेगा।
देखिए मनोज जी, कांग्रेस सबक लेती है या नहीं लेती ये तो दूर की बात है, वो वैसे भी सबक नहीं लेती। यदि सिंधिया ही का उदाहरण नहीं, यदि वो अपने विरोधियों से सीखना चाहती तो बहुत कुछ आज तक सीख चुकी होती, कम से कम भाजपा का 50% तो होती वो। यदि सीख रही थी, उनके नेता बात जरूर करते हैं कि संघ से सीखो, भाजपा से सीखो, लेकिन सीखते नहीं है क्योंकि अनुशासन नहीं है वहाँ पे, वैसा डंडा नहीं है, एक नेता के हिसाब से चलते हैं वहाँ पे। यदि उनके समर्थक बोलेंगे तो वैसा चलेंगे, नेता बोलेंगे तो समर्थक चलेंगे, अलग अलग नेताओं में बटी हुई पार्टी है तो वहाँ
मतलब कह सकते हैं कांग्रेस जो है वो नेपोलियन ने जो कहा था उसको भी झुटला रही है कि उसने कहा था कि अगर आप एक ही दुश्मन से बार बार युद्ध लड़ेंगे तो अपनी सारा कौशल उसको सिखा देंगे। तो बीजेपी ने वो कौशल सीख लिया लेकिन कांग्रेस नहीं सीख पाई।
बिल्कुल, लेकिन कांग्रेस के पास ऐसा कोई कौशल ही नहीं था मनोज जी जो बीजेपी को सीखना पड़े, वो तो पहले से ही पारंगत थे हर चीज कौशल में, बल्कि ये नहीं सीख पाए हारने के बाद भी। तो आप देखिए कि जिस तरह से सिंधिया का बदलाव है, यदि नेता बदल जाएगा तो समर्थक बदल जाएंगे, ये कांग्रेस में ही उनने नेताओं ने सीखा है। यदि उनके नेता पे कोई आवाज़ उठाता है तो वो आवाज़ उठाते हैं, उनका नेता विरोध करता है तो उनके समर्थक विरोध करते हैं। जब सिंधिया यहाँ 360 डिग्री पे झुक गए हैं तो उनके समर्थकों का तो सवाल ही नहीं उठता कि वो किसी तरह की आवाज़ उठाएंगे। और मुझे लगता है कि इसमें ज़रूर सिंधिया जी ने भी सीधे स्पष्ट निर्देश दे रखे होंगे, उनके समर्थकों को कह दिया होगा कि ये कांग्रेस नहीं है, ये भाजपा है, इसमें किस तरह से चलना है, आपको समाहित कराना है, उसमें समाय समन्वय बिठाना है, सबसे सबसे तालमेल बना बना के काम करना जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। तो उनके समर्थक भी उनका अनुसरण ही कर रहे हैं एक तरह से। तो यही वजह है कि यदि कहीं भी थोड़ी बहुत तकलीफ भी होगी तो जैसा कांग्रेस में होता था वैसा भाजपा में नहीं दिख रहा है।
बिल्कुल।
सिंधिया समर्थक किसी को यदि कोई परेशानी भी है, आप देखिए जब सीहोर में बैठक थी, सिंधिया समर्थकों को बाहर छोड़, मंत्रियों को बाहर खड़ा कर दिया था, विधायकों को अंदर नहीं आने दिया था। यही आप कल्पना कीजिए यदि कांग्रेस में सिंधिया जी किसी बैठक में अंदर जाते या पीसीसी में अंदर जाते, उनके समर्थकों को रोक दिया जाता, बाहर नारेबाजी शुरू हो जाती,
जूते चप्पल चल जाते।
तो शायद गेट नहीं दीवार टूट जाती, हमने पीसीसी में देखा है।
दीवार टूट जाती। लेकिन देखिए वहां पे वही अनुशासन उनमें आ गया। तो जिस तरह से संगठन में नेता और उनके समर्थक दोनों ढलने की कोशिश कर रहे हैं, और एक तरह से हम कह भी सकते हैं कि लंबा समय हो गया ढल ही चुके हैं। जो वैसे भी कहा जाता है संगत का असर होता है, तो अच्छे लोगों में आप बैठोगे तो अच्छे सीख, अच्छे गुण सीखोगे, बुरे लोगों में बैठोगे तो बुरे गुण सीखोगे। तो लोग कहते ही हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग कहते ही थे कि अच्छे लोगों के साथ बैठो, संगत में बिगड़ जाओगे नहीं तो।
बिल्कुल।
तो कुसंगति नहीं है, संगत मिल गई है ना, तो निश्चित तौर पर उनका भविष्य अच्छा है और वो सही रास्ते पर ही जाएंगे।
उम्मीद भी यही की जाना चाहिए। बहरहाल आप दोनों का बहुत शुक्रिया, क्योंकि समय और इजाज़त नहीं दे रहा है। तो निश्चित तौर पर जो सीख दे रहे हैं सिंधिया, वो उनके समर्थकों के लिए भी है और जिस दल के लिए भी जिसको छोड़कर वो आए हैं। क्योंकि जिस प्रकार से कांग्रेस में जो युवा तुर्क माने जाते थे या कहें कि जो युवा नेता थे, भविष्य के नेता थे कांग्रेस में, वो बीजेपी की राह पर चल रहे हैं, बीजेपी के दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं, कहीं आ भी गए हैं, कहीं दरवाजे के बाहर खड़े हैं। तो ऐसे में जो सीख सिंधिया दे रहे हैं और एक तरह से उनको मैसेज भी है कि अगर आप इस कहीं जाएंगे तो आपका भविष्य भी है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इस बीजेपी में पहले माना जाता था कि ये दूसरी विचारधारा के नेताओं को जल्दी स्वीकार्य नहीं करती और करती है तो उनको लाइमलाइट में या प्राइम जो कहें कि उनको कोई महत्वपूर्ण की पोस्ट नहीं मिलती है। लेकिन हिमंत बिस्वा शर्मा हम देख रहे हैं असम में उसका उदाहरण है, शुभेंदु अधिकारी पश्चिम बंगाल में उदाहरण है। हो सकता है आगे पीछे भी किसी एक ऐसी भूमिका में हम ज्योतिरादित्य सिंधिया को मध्यप्रदेश में देखें, हालांकि इसके लिए अभी थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन इसके बाद भी सिंधिया ये सिखा रहे हैं कि नेता को किस तरीके से होना चाहिए, कि जैसा संगठन है उसके हिसाब से कैसे आपको ढलना चाहिए, और शायद यही लीडर बेस और काडर बेस पार्टी का फ़र्क है। तो अटेंशन में आज इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए Anaadi TV. नमस्कार।